तो क्लास, अब हम सीखेंगे हमारे तीसरे सब टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है Vascular Tissue System. अगर हम Vascular Tissue System की बात करें तो ये प्लांट का इंटरनल स्ट्रक्चर है जो हमने पहले भी देखा है। इसमें हम बात करते हैं जाइलम की, जो कि वाटर और मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करता है, और फ्लोएम की, जो कि फूड मटेरियल ट्रांसपोर्ट करता है। और जैसा कि हमने पहले सीखा है, जाइलम और फ्लोएम दोनों मिलके बनाते हैं वैस्कुलर बंडल। तो अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ वैस्कुलर बंडल के बारे में, तो प्लांट के अंदर तीन तरीके के वैस्कुलर बंडल मिलते हैं। सबसे पहला हम बात करेंगे ओपन वैस्कुलर बंडल्स की, दूसरे टाइप का होता है क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल, और जो थर्ड टाइप है उसे हम बोलते हैं रेडियल वैस्कुलर बंडल। तो बच्चों चलते हैं इन वैस्कुलर बंडल्स को अच्छे से स्टडी करते हैं। अगर हम बात करें डाइकॉट स्टेम के बारे में, डाइकॉट स्टेम के अंदर यहाँ पर दिखाया गया है फ्लोएम और नीचे दिखाया गया है जाइलम। इन दोनों के बीच में एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर है जिसे हम कैम्बियम बोलते हैं, और इस कैम्बियम के प्रेजेंट होने की वजह से ही ये वैस्कुलर बंडल हो जाते हैं ओपन, यानी ऐसे वैस्कुलर बंडल जिनमें कैम्बियम प्रेजेंट होता है जाइलम और फ्लोएम के बीच में, और यही कैम्बियम आगे जाके सेकेंडरी ग्रोथ करने में मदद करता है। इस टाइप के वैस्कुलर बंडल्स को हमने बोला ओपन वैस्कुलर बंडल्स, जो कि डाइकॉट स्टेम में देखने को मिलते हैं। अगर हम बात करें मोनोकॉट स्टेम के बारे में, तो यहाँ पर वही आपको फ्लोएम दिखाया गया है और जाइलम दिखाया गया है, और इन दोनों के बीच में अब हमें कोई भी रिंग लाइक स्ट्रक्चर या कैम्बियम नहीं मिल रहा है। तो ऐसे वैस्कुलर बंडल्स को हम बोलते हैं क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल्स, यानी जिनमें कैम्बियम प्रेजेंट नहीं होता है फ्लोएम और जाइलम के बीच में, उन्हें हम बोलते हैं क्लोज वैस्कुलर बंडल, और अल्टीमेटली ये आगे सेकेंडरी टिश्यू नहीं बना पाते हैं। इसके बाद हम अगर कंपेयर करें ओपन और क्लोज वैस्कुलर बंडल्स को, तो यहाँ पर आपको दिखाया गया है फ्लोएम, फिर हम बात कर रहे हैं नीचे जाइलम की। तो जो फर्स्ट इमेज है उसमें हमने बोला conjoint open vascular bundle. Conjoint type के वैस्कुलर बंडल वो होते हैं जिसमें जो जाइलम और फ्लोएम है वो सेम रेडियस पर अरेंज या सिचुएटेड होते हैं। और इसमें हम जनरली बात करते हैं कि जो फ्लोएम है वो जाइलम के बाहर की तरफ प्रेजेंट होता है, यानी ये जो जाइलम है ये सेंटर यानी पिथ के पास प्रेजेंट है, और जो फ्लोएम है वो बाहर की तरफ प्रेजेंट है, आउटसाइड द जाइलम। तो इस टाइप को हमने बोला कॉन्जॉइंट। और ओपन हमने क्यों बोला? क्योंकि इसके अंदर कैम्बियम प्रेजेंट है, जैसा हमने पहले सीखा। वही जो दूसरी इमेज है उसे हम बोलते हैं conjoint closed vascular bundle. Conjoint क्योंकि वही रीजन हुआ, फ्लोएम बाहर प्रेजेंट है, जाइलम अंदर की तरफ, और क्लोज्ड क्योंकि इसमें कोई भी कैम्बियम प्रेजेंट नहीं है। इसके बाद हम बात करेंगे अलग तरीके के वैस्कुलर बंडल की, जो कि हमें मिलता है रूट्स के अंदर।
इसमें आपको दिखाया गया है जाइलम, उसके पास प्रेजेंट है फ्लोएम और जो अंदर सेंट्रल कैविटी है उसे हम बोलते हैं पिथ। तो ऐसा टाइप का वैस्कुलर बंडल जिसमें जो जाइलम और फ्लोएम है वो अलग अलग रेडियाई पे प्रेजेंट है, यानी ऑल्टरनेट मैनर में प्रेजेंट है। और इस टाइप के वैस्कुलर बंडल को हम बोलते हैं रेडियल वैस्कुलर बंडल, जो हमें रूट्स में देखने को मिलता है।